हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम बुद्धी किसे कहते हैं बुद्धी का अर्थ, परिभासा और प्रकार तीनों के बारे में हम बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में मनों विज्ञान के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट हैं जहां से हर साल इस टॉपिक से कोशन पूछे जाते हैं तो चलिए हम जानते हैं बुद्धी किसे कहते हैं सबसे पहले इसका अर्थ जान लेते हैं अब हम बुद्धि के अर्थ के बारे में बात करते हैं बुद्धि सब्द प्राचीन काल में ब्यक्ति की ततपर्ता ततकाल निता समाईज्वन तथा समस्य समाधान को छमताओं के संदर में परियोग होता रहा है सब्धि समाधान रूप से योग नहीं होते हैं मानसी योगता ही उनका समान होने कारण है इसे कह सकते हैं कि बुद्धि हर प्रतिक ब्यक्ति में बुद्धिक अलग-लग टायप करते हैं तो अलग-लग मनो बघ्यानी के नुसार अलग-लग तरह के इसको डिफाइन किया गया तो सबसे पहले हम बर्किंगम के नुसरा बात करते हैं इनके नुसरा कहा गया है कि सीखने की योगिता ही बुद्धी है यानि कि जितना जल्दी सीखता है उसके बुद्धी जादा है अटर्मेन के नुसरा जो ब्यक्ति जितना जादा चिंतन करने की योग है वा उसी अनुप बद्धि के प्रकार में बद्धि बात करतимे हं तो वह ज्ञानिक थांट डाइक ए यो ग Keyret ने बद्धि को तीन प्रकारों में बाटा है पहला इंप मूर्थ बुद्धि दूसरा मूर्थ यह सथुल बुद्धि तीसरा समाजी अमूर्थ बुद्धी ब्यक्ति की एसी बौधिक योगता जिसकी मदद से गड़ित साब्दिक या सांकेतिक समस्याओं का समादान किया जाता है अमूर्थ बुद्धी का प्रयोग करके हम पढ़ने लिखने यह तार्खिक प्रसनों में करते हैं कभी साहित्कार चितकार, आदी लोग अमूर्ध बुद्धी से ही अपनी कला का परद्शन करते हैं. मूर्ध या स्थुल बुद्धी के द्वारब बिभिण परकार की वस्तुउं का बैवहारिक जियों उत्तम परियोग करने की छमतार चित करता है। मूर्द बुद्धि को ब्यवहारिक यांत्रिक बुद्धि भी कहा जाता है। हम अपने दैनिक जीवन के चारदा तकार मूर्द बुद्धि की हिसायता से करते हैं। तीसरा है समाजिक बुद्धी, समाजिक बुद्धी से तातपर उन बोधिक योगताओं से जिसका उपयोग कर बैक्ति समाजिक परवेश के साथ समा योजन अस्थापित करने में करता है.